मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Aftab study classes में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं tgt pgt art के प्रैक्टिस सेट तीन के बारे में। दो प्रैक्टिस सेट आप लोगों तक पहुंच चुके हैं, आज का ये तीसरा प्रैक्टिस सेट है, इसमें भी आपके बीस क्वेश्चन रहने वाले हैं। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग यहाँ पर आपके सामने पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, मिले सुर मेरा तुम्हारा। पीजीटी दो हज़ार इक्कीस में आया था कि मिले सुर मेरा तुम्हारा गीत किसने लिखा, तो ये लिखा है पीयूष पांडे ने। किसने लिखा है? पीयूष पांडे ने लिखा है। इस गाने को पहली बार कब गाया गया था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अठासी को प्रधानमंत्री के भाषण के बाद इसको प्रसारित किया गया था। ठीक है, हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन जो कि अब आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा कलाकार, क्वेश्चन क्या है कि कौन सा कलाकार प्रिंट मेकिंग से संबंधित है? प्रिंट मेकिंग से संबंधित कौन है? तो हो जाएंगे आपके जय कृष्ण अग्रवाल। जय कृष्ण अग्रवाल। अगर हम लोग जय कृष्ण अग्रवाल के बारे में बात करें तो इनकी कला शिक्षा कहाँ हुई थी? जय कृष्ण अग्रवाल की कला शिक्षा कहाँ पे हुई थी? तो इनकी कला शिक्षा हुई थी लखनऊ में। कहाँ पे हुई? लखनऊ में कला शिक्षा हुई थी। कला शिक्षा हुई लखनऊ में। और जय कृष्ण अग्रवाल जो थे प्लेट लिथोग्राफी की तकनीक को जानने के लिए गए थे बड़ौदा। किसकी तकनीक को जानने के लिए? ये क्वेश्चन आता है, ये है प्लेट लिथोग्राफी। प्लेट लिथोग्राफी की तकनीक को जानने के लिए गए थे बड़ौदा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पर कि प्राचीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस नगर में स्थित था? विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो था वो किस नगर में स्थित था, ये बताना है। तो ये स्थित था भागलपुर में। कहाँ पे स्थित था? भागलपुर में स्थित था। इसका निर्माण किसने करवाया था? पता होना चाहिए आपको, धर्मपाल ने। इसका निर्माण करवाया था धर्मपाल ने, इसका निर्माण करवाया। और इसको नष्ट किसने कर दिया था? बख्तियार खिलजी ने। बख्तियार खिलजी, बख्तियार खिलजी ने इसको नष्ट कर दिया था। ठीक है, यह था विक्रमशिला विश्वविद्यालय। अगर आप लोग टीजीटी की बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रखा है, वहां से आप लोग देखेंगे तो आपको पूरा एक सिलेबस मिल जाएगा tgt pgt art का। उसमें पचास से अधिक क्लासें दिखे हैं। अगर आप लोगों ने उन क्लासों को नहीं देखा है तो उन क्लासों को भी देख लीजिएगा, आपकी तैयारी को और बेहतर कराएगा। ठीक है, और साथ साथ में ये ऐसा नहीं है कि आपकी सिर्फ क्लासें और ये प्रैक्टिस सेट ही पर्याप्त हो तैयारी के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ आपकी सहायता में, आपकी तैयारी में थोड़ी सहायता करेंगे। ठीक है, आपको करना क्या है, थोड़ी सहायता करेंगे, लेकिन आपको करना क्या है, मेहनत स्वयं करनी है, बेहतर तरीके से मेहनत करनी है। ठीक है, जम के पढ़ाई करनी है, तभी आपका सिलेक्शन होगा।
हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है कि मिथिला, क्या क्वेश्चन है कि मिथिला चित्रकला की किस कलाकार को सबसे पहले पद्मश्री मिला था? तो किसे मिला था? ये मिला था जगदम्बा देवी को। कब मिला था पद्मश्री? 1975 में मिला था इन्हें पद्मश्री। 1975 में पद्मश्री मिला। एक देखिएगा 1973 में, 1973 में इन्हें मिला था, बिहार सरकार ने दिया था इन्हें दक्ष शिल्पी सम्मान। कौन सा सम्मान था? दक्ष शिल्पी। दक्ष शिल्पी सम्मान दिया गया था इन्हें 1973 में बिहार सरकार के द्वारा। ठीक है, इन्होंने एक चित्र बनाया था राष्ट्रपति वी वी गिरी का। किसका? राष्ट्रपति वी वी गिरी का इन्होंने एक चित्र बनाया था। इसके लिए इन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया था। चित्र का नाम था दशावतार। ठीक है, तो दशावतार के लिए सम्मानित किया गया था तो थी जगदम्बा देवी को। यहाँ तक की बात आपको सारी समझ में आई होगी। किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो उसके लिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आगे देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका है कि भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद का संस्थापक कौन था? भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद का संस्थापक कौन था? तो संस्थापक कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ठीक है, ये कब से कब तक अध्यक्ष रहे थे? ये अध्यक्ष रहे थे 1950 से लेकर 1950 से 1958 तक। 1950 से 1958 तक ये अध्यक्ष रहे थे। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर कर्ण सिंह कब से कब तक अध्यक्ष रहे थे, तो कर्ण सिंह 2005 से 2014 तक अध्यक्ष रहे थे कर्ण सिंह। ठीक है, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि रैम किसका संक्षिप्त रूप है? मतलब रैम की फुल फॉर्म दी भी आ गई थी tgt 2013 में, तो ये हो जाएगी आपकी रैंडम एक्सेस मेमोरी। पता है कंप्यूटर का क्वेश्चन है आपका, tgt में आ गया था। आगे देखेंगे हम लोग, अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? ये थे जॉर्ज वाशिंगटन। कौन थे? जॉर्ज वाशिंगटन। देखिए अमेरिका में जो राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है अपने यहाँ 5 वर्ष का होता है, लेकिन अमेरिका में होता है 4 वर्ष का, 4 वर्ष का होता है। एक चीज़ और, अपने यहाँ राष्ट्रपति कोई भी है जितनी बार चाहे उतनी बार रह सकता है, लेकिन अमेरिका में 2 बार से ज़्यादा नहीं रह सकता, सिर्फ 2 बार ही पद पर रह सकता है। अमेरिका की कंडीशन समझिएगा, अमेरिका में कोई भी राष्ट्रपति सिर्फ 2 बार रह सकता है और 4 वर्ष के लिए उसका चुनाव होता है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि महात्मा गांधी की माँ का नाम क्या था? तो आपको पता है कि महात्मा गांधी की माँ का नाम क्या था? पुतलीबाई था। ठीक है, क्या नाम था? पुतलीबाई। महात्मा गांधी का जन्म पता है सभी को कब हुआ था? 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। कहाँ पे हुआ था? पोरबंदर, गुजरात में हुआ था। ठीक है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता किसने कहा था पता है? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था राष्ट्रपिता, सुभाष चंद्र बोस ने।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसको देखिएगा आप लोग। क्वेश्चन है कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है ट्राम्बे, और ये ट्राम्बे कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है मुंबई में। तो जगह दी गई ट्राम्बे, तो हम लगाएंगे यहाँ पर ट्राम्बे, आपका आंसर हो जाएगा बिल्कुल ही राइट आंसर। और ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ये किसके अंतर्गत आता है? ये भारत सरकार के परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? ये आता है परमाणु ऊर्जा विभाग, ये परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत आता है। ये भी बात आपके समझ में आ गई होगी। देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? देखिए अगर हम लोग देखें तो भारत रत्न सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था और ये तीन लोगों को दिया गया था। किसे किसे दिया गया था? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी को दिया गया था, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया था और डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकट रमन को दिया गया था। तीन लोग थे, तो तीन लोगों में सिर्फ आपको यहाँ पे दे रखे हैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तो वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन कौन तीन लोग थे? एक तो हो जाएंगे आपके डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकट रमन और चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। तो ये तीसरे हो जाएंगे आपके यहाँ पे, ठीक है। प्रथम व्यक्ति मतलब साथ में ही दिया गया था तीनों लोगों को, तो ये यहाँ पर आपके ऑप्शन में दिया गया है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपको दिया गया है कि सुमित्रा नंदन पंत क्या थे? सुमित्रा नंदन पंत क्या थे? तो ये एक थे कवि। सुमित्रा नंदन पंत क्या थे? तो सुमित्रा नंदन पंत थे एक कवि। अच्छा एक बात और यहाँ पर है, सुमित्रा नंद के बचपन का नाम क्या था? सुमित्रा नंदन पंत के बचपन का नाम था गुसाई दत्त। क्या नाम था? गुसाई दत्त नाम था इनके बचपन का नाम था गुसाई दत्त। आगे देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि कंप्यूटर कला के प्रसिद्ध चित्रकार कहाँ के हैं? कंप्यूटर कला के प्रसिद्ध चित्रकार कहाँ के हैं, आपसे ये पूछा गया, ये आपको बताना है यहाँ पर। तो चित्रकार कहाँ के हैं? ये अमेरिका के हैं। कंप्यूटर कला के प्रसिद्ध चित्रकार कहाँ के हैं? अमेरिका के हैं, ठीक है। अच्छा एक दो के नाम बता दें आपको अमेरिका के चित्रकार जो हैं, ये हो जाएंगे आपके जोसेफ नेवटाल। कौन हो जाएंगे? ये भी अमेरिका, जोसेफ लिख देना नाम नेवटाल, ये कहाँ के हो जाएंगे? आपके हो जाएंगे अमेरिका के, ठीक है। ये देखा रोनाल्ड डेविस, ये कहाँ के हो जाएंगे? ये भी हो जाएंगे आपके अमेरिका के। हम लोग आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन आपका है भारत माता किसकी रचना है? तो ये हो जाएगी अवनींद्र नाथ टैगोर। भारत माता किसकी रचना है? पीजीटी 2003 में, और ये कई बार आया हुआ क्वेश्चन है, ये है अवनींद्र नाथ टैगोर। हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि बंगाल शैली के जनक कौन थे? क्या क्वेश्चन है आपका? बंगाल शैली के जनक tgt में भी आया है, पीजीटी में भी आया है। तो बंगाल शैली के जनक कौन थे? ये थे अवनींद्र नाथ ठाकुर, ठीक है।
आगे देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि अवनींद्र नाथ टैगोर जाने जाते हैं इसके लिए, मतलब किस चीज़ के लिए जाने जाते हैं? तो ये जाने जाते हैं जल रंग तकनीकी के लिए। किसके लिए जाने जाते हैं? ये जाने जाते हैं जल रंग तकनीकी के लिए ये जाने जाते हैं। ठीक है, एक चीज और है कि अवनींद्र नाथ टैगोर को क्या कहा जाता है? आधुनिक भारतीय चित्रकला का जन्मदाता। इन्हें कहते हैं आधुनिक, लिखने चलिए एक बार, आधुनिक भारतीय चित्रकला का जन्मदाता, चित्रकला का जन्मदाता कहते हैं। ठीक, किसे कहते हैं? यह कहते हैं अवनींद्र नाथ टैगोर को क्या कहते हैं? आधुनिक भारतीय तक चित्रकला का जन्मदाता कहते हैं। अगला लिखा हुआ है, प्रसिद्ध वाश पेंटिंग शैली कहाँ से विकसित हुई थी? कौन सी? ये प्रसिद्ध है कौन सी शैली? वाश पेंटिंग शैली कहाँ से विकसित हुई थी, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये हुई थी बंगाल स्कूल से। कहाँ से फेमस विकसित हुई थी? ये बंगाल स्कूल से विकसित हुई थी। अगला क्वेश्चन आपका है कि देवी प्रसाद राय चौधरी कौन थे? ये कौन थे ये बताना आपको यहाँ पर, ठीक है। देवी प्रसाद राय चौधरी कौन थे, यहाँ पर आपको ये बताना है। तो ये थे एक मूर्तिकार। कौन थे? ये थे एक मूर्तिकार। देवी प्रसाद राय चौधरी को उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में ललित कला अकादमी के प्रथम अध्यक्ष बनाया गया था। क्या बनाया गया था? देवी प्रसाद राय चौधरी को उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में ईस्वी में ललित कला अकादमी का पहला अध्यक्ष बनाया गया था, ठीक है। और इनकी मूर्तिकार जो थे, तो इनकी कुछ मूर्ति शिल्प हैं, जैसे कौन कौन सी हैं? श्रम की विजय, शहीद स्मारक, अंतिम प्रहार, ये इनकी मूर्ति मूर्ति शिल्प हैं, ठीक है। अगला लिखा हुआ है कि नंदलाल बोस किसके शिष्य थे? नंदलाल बोस किसके शिष्य थे, ये क्वेश्चन लिखा हुआ था। ये शिष्य थे अवनींद्र नाथ टैगोर के। किसके शिष्य थे? अवनींद्र नाथ टैगोर के ये शिष्य थे। सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं और सारे क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट हैं। हम लोग आगे देखेंगे। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि पटुआ चित्र कहाँ से संबंधित है? पीजीटी दो हज़ार नौ दो हज़ार दस में आया हुआ क्वेश्चन है। पटुआ चित्र कहाँ से संबंधित है? पटुआ चित्र संबंधित है कालीघाट से। कहाँ से? कालीघाट से। और ये पटुआ चित्र जो है ये क्या है? पटुआ क्या है? पटुआ जो है वो एक प्रकार का कलाकार समुदाय है। कलाकार समुदाय जो कहाँ पाए जाते हैं? जो पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। पटुआ जो क्या है? एक समुदाय है, एक प्रकार के कलाकार लोग हैं जो पाए जाते हैं पश्चिम बंगाल में।
लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस आपके सामने है कि जैमिनी रॉय की प्रसिद्ध कृति माँ एवं शिशु का चित्र का माध्यम क्या है, ये पूछा गया है। तो ये हो जाएगा आपका कैनवास पर तैल चित्र। कैसा हो जाएगा? कैनवास पर तैल चित्र, ठीक है। और जैमिनी राय का एक बहुत ही फेमस चित्र है, उसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा, बाउल एवं बैठी हुई महिला। क्या है? बाउल एवं बैठी हुई महिला, ठीक है, ये हो जाएगा बाउल एवं बैठी हुई महिला। तो इस प्रकार से आप लोग समझ चुके होंगे, यहाँ पर हमारे बीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक बार आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे आपको एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।